आध्यात्म निश्चल है, निराकार है, आत्मिक है। भारतवर्ष में ऐसे कई संत हृदय हुए जो अपने Sadhna के माध्यम से विराट हो गए, स्वयं को शून्य कर आध्यात्म के विशालता का अनुभव किया। भारत के पश्चिमी भाग में एक ऐसे ही संत हुए जिसे लोग साईं बाबा के नाम से जानते हैं। साईं बाबा मानव रूप में किसी अवतार से कम नहीं थे। उन्होंने स्वयं से जाति, धर्म और भाषा की बुराइयों को सदा दूर रखा। वह अपनी शिक्षाओं में हमेशा जाति, धर्म और भाषा के अद्भुत रूप को अपनाने की बात करते। बाबा कट्टरता के धुर विरोधी थे। उनके सेवा और समर्पण का साक्ष्य आज भी महाराष्ट्र में बसा शिरडी नामक स्थान है, जहां बाबा ने अपने लीला का अधिकतर समय गुजारा। बाबा की शिक्षाओं ने उस समय के पोंगे पंडितों और नकली मौलवियों को अपनी जगह दिखा दी। बाबा जनजागरण के समर्थक थे। उन्होंने अपनी यात्रा में हमेशा वंचितों, दबे कुचले अछूतों का साथ दिया। उस समय के समाज में फैली छुआछूत जैसी बीमारी के खिलाफ बाबा के प्रभावित करने वाले विचारों ने खूब योगदान दिया। कहने वाले कहते हैं कि बाबा में अलौकिक शक्तियां थी। वो जिसको भी अपनी कुटिया में जल रही राख का भभूत देते, उसके सारे रोग दूर हो जाते। बाबा के बारे में प्रसिद्ध है कि एक बार गांव में किसी के घर में दिवाली पर तेल नहीं था, तब वह बाबा को याद करने लगा। बाबा तभी वहां आ गए और उन्होंने तेल की जगह पानी से दिए जला दिए। इस प्रकार बाबा का वह भक्त दिवाली मना पाया। कहते हैं बाबा हर गुरुवार बड़े से हांडे में खिचड़ी बनाते और खिचड़ी के उबलते हुए हांडे में खुद हाथ डालकर उसको घुमाते और मिलाते, लेकिन हाथ में कोई जलन नहीं होती। यह क्रम हर हफ्ते चलता था। बाबा की वह खिचड़ी सभी शिरडीवासी बड़े चाव से खाते थे। यही बाबा का प्रसाद होता था। ऐसे महान और चमत्कारी महापुरुष के विचारों को सुनने का अनुभव अपने आप में अनोखा है। तो आइए साईं बाबा के कुछ विचारों को आत्मसात करें। बाबा के अनुसार एक घर की नींव ठोस होनी चाहिए अगर इसे लंबे समय तक टिका रहना है तो। वही सिद्धांत मनुष्य जीवन पर भी लागू होता है, वरना वह भी नरम जमीन में डूब जाएगा और भ्रम की दुनिया में बर्बाद हो जाएगा।
जाति, धर्म और भाषा के विषय में बाबा कहते हैं, यहाँ सिर्फ एक ही जाति है, मानवता की जाति। एक ही धर्म है, प्रेम का धर्म। केवल एक ही भाषा है, हृदय की भाषा। स्वयं को समाज के लिए समर्पित कर देने वाले साईं बाबा सेवा के विषय में कहते हैं, हमारा जीवन बर्फ के एक टुकड़े की तरह है जो हर पल पिघल रहा है। इससे पहले कि वो खर्च होता जाए, उसे दूसरों की सेवा में लगा दो। साईं बाबा जीवन पर चर्चा करते हुए कहते हैं, जीवन एक गीत है, इसे गाओ। जीवन एक खेल है, इसे खेलो। जीवन एक चुनौती है, इससे मिलो। जीवन एक सपना है, इसे साकार करो। जीवन एक यज्ञ है, इसे अर्पित करो। जीवन प्रेम है, इसका आनंद लो। बाबा कहते हैं, अगर आप अपने घर में मिलजुल कर प्रेम से रहते हैं तो आपका घर स्वर्ग के समान हो जाता है। आज फिलहाल इतना ही। कैसी लगी आपको यह प्रस्तुति, हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। धन्यवाद।